जय हिंद प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस examveer के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ मैथ्स में कुछ नई ट्रिक्स एंड टेक्निक। ठीक है, किसी बड़े से बड़े नंबर में हम लोग नैनो सेकंड में किस तरह से पाँच से गुणा कर देते हैं हम लोग सीखेंगे। जैसे सपोज सीखने के लिए सबसे पहले मैं एक आसान से अंक से शुरुआत करता हूँ। जैसे सपोज कोई नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें आपको गुणा करना है पाँच से। तो पाँच से गुणा करने में कठिनाई आएगी, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, गुणा करने का दूसरा तरीका सीखेंगे। ठीक है, किसी भी संख्या में, कोई कैसी भी संख्या हो, पाँच से गुणा करना बहुत ही आसान हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना होगा, आपको दो से डिवाइड करना होगा। पाँच से गुणा करने की जगह दो से डिवाइड करेंगे हम लोग इस पूरी संख्या में। दो से यदि भाग देते हैं तो देखो क्या बनेगा, दो से डिवाइड करते हैं तो एक आएगा, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन और यहाँ पे चार। ठीक है, डिवाइड करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, एक जीरो लगा देना। जैसे ही जीरो लगाएंगे आंसर अपने आप सामने आ जाएगा। ठीक है, तो ये तरीका होता है किसी भी संख्या में पाँच से गुणा करने का। ये क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, ये एक मैं कैलकुलेशन का बैच लेके आऊँगा, उसमें डिटेल में बताऊंगा आपको। देखते हैं और भी कुछ क्वेश्चंस जिस तरीके से हम लोग गुणा करेंगे। जैसे कोई सा भी अंक ले लेते हैं, कोई सी भी संख्या ले लेते हैं हम, इसमें गुणा करने जा रहे हैं हम पाँच से। तो तरीका क्या बताया हमने कि भाई पहले दो से डिवाइड कर दो। तो इसको दो से डिवाइड करना बहुत ही आसान है, हम लोग बड़े ही आसान वे में दो से डिवाइड कर लेंगे। और दो से डिवाइड करने के बाद आपको एक जीरो लगा देना है। जैसे ही जीरो लगाएंगे आंसर अपने आप आ जाएगा। ठीक है, एक दो क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखें, जैसे कि three four six seven multiply five करना है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग पाँच से डिवाइड करते हैं। अब देखो अभी तक हम लोग जो क्वेश्चंस कर रहे थे वहाँ पे पाँच दो से डिवाइड आसानी से हो जा रहा था, बट अब ये जो अंक संख्या लिखी है इसमें दो से भाग देंगे तो लास्ट में कुछ रिमाइंडर बचेगा। तो जब शेषफल बचेगा तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे उसको समझते हैं। पहले हम दो से डिवाइड कर रहे हैं इसमें, तो एक बार भाग जाएगा, यहाँ पे एक बच रहा तो इसको दे दिया तो ये चौदह हो जाएगा, सात बार भाग जाएगा, ये तीन, इसमें हम लोग देखेंगे तो तीन बार पूरा पूरा भाग चला जाएगा। ठीक है, अभी एक बच रहा है, जब भी रिमाइंडर हमारा एक बचेगा, क्योंकि जब भी हम भाग देंगे दो से तो हमारा शेषफल मिनिमम एक ही बचेगा, ठीक है, मैक्सिमम एक ही बचेगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, अब पाँच लगा देना है, जीरो की जगह पाँच लगा देना है, और जैसे ही पाँच लगाओगे तो गुणा अपने आप ही हो जाएगा। ठीक है, तो ये तरीका है किसी भी संख्या में पाँच से गुणा करने का। अगली क्लास में, अगले वीडियो में मैं लेके आऊँगा कि किसी भी जो यूनिट डिजिट पे पाँच रहता है तो किस तरह से गुणा करते हैं। ठीक है, कई सारी बातों को सीखेंगे अगली क्लास में हम। ओके।